आज मैं आप लोग की साथ दांतों को मोत्यू जैनल आज मैं आज मैं आप लोग की साथ जैसा सुफैद बनानी के लिए एक बहुती जबर्दस घरेलियो टोड का बताऊंगी जिस से काली पीले और गंदे दांत तेजी से साफ होकर चमकदार और सुफैद होते जाएंगी और साथ ही मुग की बदबू से भी निजात मिल जाएगी जो लोग दांतों की वज़ा से हर वक्त परिशान रहते हैं वो सिर्फ टूथ पेस्ट में दो घरेलियो चीज़े मिलाकर ब्रश करें परिशानी से चुटकारा मिल जाएगा तो चलिए शुरू करते हैं पर इसके पहले प्लीज मेरे चैनल को सबस्क्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को दबाईए एवरी लेटिस ब्यूटी अपडेट को सबसे पहले पाने के लिए इसके लिए आप लोगों को चाहिए एक शीशी की चीज लेकर उसमें एक खाने का चमच टूट पेस्ट डाले पिर आदा काने का चमच बेकिंग सोडा और एक खाने का चमच लीमू का रस शामिल करके सब चीज़ों को अच्छी तरह से मिक्स कर ले जब ये तमाम चीज़े मिक्स होकर पेस्ट जैसा बन जाए तब इस पेस्ट को तोड़ा सा ब्रश पर लेकर दो से तीन मिनट तक दान्तों पर अच्छी तरह ब्रश कर ले इसी दान्त साफ होकर मोत्यों जैसे सुफैद हो जाएंगे ये तरीका हफते में दो मरतबा दोहराएं काली पीले दान्त काफी हद तक चमकने लगेंगे जब दान्त मुकमल तोर पर सुफैद हो जाए तब इस पेस्ट से ब्रश करना चोड़ दे तो व्यूवर्स तैंक्स फॉर वाचिंग मेरी वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा मिलते हैं एक और नई वीडियो में तब तक के लिए अल्ला हाफिज